स्टुडेंट्स अभी देखो जो सल्यूशन है अभी मैंने आपका पीछली वीडियो में बता है जो सल्यूशन है वह के होमोजीनियस मिक्स्चर है टू और मोर नोन रेक्टिंग सब्स्टांस का ठीक है जो इसके कंपोजीशन है वह वेरीड हो सकती है और कुछ केमिकल कंपोनेंट नोते हैं सल्यूशन होता है तो इस तरह जो सल्यूशन उसके दो component होते हैं solute and solvent और उसके बाद हमारे पास है concentration of the solution concentration of solution होते हैं it implies the amount of solution प्रेजंट इन गिवन quantity of solution और डाता है कि हमारे पास solute है वह कितनी amount में है कितनी quantity में solution में प्रेजंट है उसे हमें क्या बोलते हैं concentration of solution तो method to express concentration of solution हमारे पास कौन-कौन से है हमारे पास 9 method है इसको express करने के strength है molarity molality normality, mole fraction mass percentage volume percentage, parts per million और mass fraction ठीक है यह हमारे पास 9 method है इसको express करने के तो one by one हम इस method के बारे में पढ़ते है सबसे पहला method है हमारा strength है strength क्या होता है it is defined as amount of solute in gram present per liter of solution वहला कितने amount of solute है gram में जो एक liter solution में क्या है present है जीक है जैसे one solution of जैसे हम कहता है 5 gram sodium hydroxide को हम dissolve करते हैं तो इसका strength को find out करने का क्या formula हो गया mass of solute in gram upon volume of solution in a liter मतलब जो solute है उसके amount हमने gram में लेनी है क्या लिखते है number of moles of solute upon volume of solution in a liter सबसे पहले हम मोल से निकालते हैं solute के volume of solution लेटर से क्या करते हैं डिवाइड करते हैं उसके बाद में हमारी मोलेरिटी आती है तो इसके यूनिट्स के मोर्स पर लीटर है कर दो कर दो नहां है